साथियों, कॉमर्सियल कॉल माइनिंग के लिए आज जो आक्षन की शुरुवात हो रही है, वो हर स्टेक होल्डर्स के लिए विन-विन सिचुएशन है। इंडर्स्रीश को, आपको, अपने बिजनेस, अपने इंवेस्टमेंट के लिए अम नए रिसोर्सिज मिलेंगे, नया मार्केट मिलेगा, इसके साथ ही राज्य सरकारों को बहतर रिवन्यू मिलेगा। देश की एक बड़ी आबादी को रोजगार मिलेगा, एक प्रकार से गरीबों की सेवा का काम कोईले से भी हो सकता है, इसका विश्वास पैदा होगा। यानि हर सेक्टर पर एक पोजिटिव असर देखने को मिलेगा, और मैं जो फिल कर रहा हूँ, इसके कारण हमारे देश के गरीब इलाकों के और गरीब लोगों के सबसे ज़्यादा आशिरवात हम सब को मिलने वाले हैं। साथियों, कोल्ड रिफॉर्म करते समय इस बात का भी ध्यान रखा गया है कि एन्वार्मेंट की रक्षा का भारत का कमिट्मेंट कहीं से भी कमजोर न पड़े। कोल्ड से गैस बनाने के लिए अब बहतर और आधुनिक टेक्नोलोजी का हम प्रयोग करना चाहेंगे चाहें और टेक्नोलोजी आप आएगी। कोल्ड गैसिफिकेशन जैसे कदमों से एन्वार्मेंट की भी रक्षा होगी। कोईले से बनने वाली गैस का उप्योग ट्रांस्पोर्ट और कोकिंग के लिए हो पाएगा। यूरिया और स्टील मैनिफेक्टरिंग से जुड़े उद्योंगों को प्रमोट करेगा। 2030 तक यानि कि इस दसक में करीब सौ मिलियन टन कोल को गैसिफाई किया जाए। मुझे बताया गया है कि इसके लिए चार प्रोग्रिजेक्ष की पहचान हो चुकी हैं और इन पर करीब करीब 20,000 करोड रुपिये इन्वेस्ट किये जाएंगे।